हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका vineeta ke rasoi में। हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बनाएँगे आलू और बीन्स की सब्ज़ी। तो देखिए आइए कैसे बनाते हैं इसको। एक देखिए मैंने बीन्स को वॉश करके कट कर लिया है और अब हम इसको फ्राई करेंगे। ये हमने एक कढ़ाई ले ली है, उसमें तेल गरम हो गया है। मैं इसमें बीन्स को फ्राई करने लगी हूँ। इसमें 90% बीन्स हमारा हम फ्राई करेंगे तो उसी में हमारा पक जाएगा। तो सारे बीन्स को हम फ्राई कर लेंगे। इसके बाद ये मैंने लिए हैं आलू, ये जो कि मैंने बॉईल कर लिए हैं, ये बॉईल किए हुए आलू हैं। और अब इनको हम आगे देखिए, ये हमने एक टमाटर ले लिया है, एक प्याज ले लिया है, हरी मिर्च ले ली है और लहसुन ले लिया है। इसको हम कट कर लेंगे। ये देखिए हमने इनको कट कर लिया है, बारीक बारीक पीसों में इनको कट कर लिया है। इनको कट करने के बाद अब हम देखते हैं हमने जो आलू बॉईल किया हुआ है उसको हम कट कर लेंगे। जो आलू मैंने बॉईल किया हुआ है, मैंने इसमें बॉयल आलू यूज किया हुआ है, तो इसको हम कट करके इसको मैंने रख दिया है। अब हम जो हमारी कढ़ाई में मैंने बीन्स फ्राई किए थे, उसी जो उसमें जो ऑयल बचा हुआ है उसमें मैं इसको बनाना शुरू करूँगी। ये देखिए जीरा डाल दिया है मैंने इसमें, लहसुन जो मैंने कट किया था वो डाल दिया है। लहसुन को हम हल्का सा ब्राउन होने देंगे। ये देखिए लहसुन हल्का सा ब्राउन हो जाएगा, ज़्यादा इसको जलाना नहीं है, बस हल्का सा ब्राउन होने के लिए इसको थोड़ी देर के लिए रखना है। देखिए दोस्तों लहसुन हमारा ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे प्याज जो हमने कट करके रखा हुआ है। प्याज को भी हम हल्का ब्राउन होने तक इसको हम चलाते रहेंगे ताकि हमारा प्याज जले ना, हल्का ब्राउन इसको होने देना है। उसमें मैंने हरी मिर्च भी डाल दी है ताकि हरी मिर्च भी इसमें फ्राई हो जाए तो उसका टेस्ट अच्छा आता है। ये देखिए अब हम इसको चलाते रहेंगे ताकि ये जले ना प्याज हमारा। और हल्का सा ब्राउन होने के बाद हम इस पर डालेंगे, फिर फिर हम इसमें टमाटर डालेंगे। इसको थोड़ा सा ब्राउन होने देंगे। ये प्याज हमारा ब्राउन हो रहा है धीरे धीरे। अब हम इसमें डाल देंगे टमाटर दोस्तों, टमाटर डाल देंगे। टमाटर, ये टमाटर हमने डाल दिया है। अब हम इसमें टमाटर को थोड़ा सा, प्याज टमाटर को दोनों को चला लेंगे।
अब अपने टेस्ट के अनुसार हम इसमें मसाले यूज़ करेंगे। मैं मसाले इसमें कुछ ज़्यादा यूज़ नहीं कर रही हूँ। नमक टेस्ट के अनुसार यूज़ करना है आपको। और इसमें मैं डाल रही हूँ जीरा पाउडर, हल्दी, धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला। बस यही चीज़ मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और गरम मसाला, हल्दी, नमक। बस ये चीज़ मैंने इसमें यूज़ किया। अब थोड़ा सा हम इसको मसाले को पकने के लिए छोड़ देंगे। दो मिनट तक हम मसाले को पकने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारा मसाला पक कर के रेडी हो चुका है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने आलू बॉईल कर लिए थे, उसको ऐड कर देंगे। आलू को अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि ये सारा मसाला जो है वो आलू पे मिक्स हो जाए। और आलू को भी कुछ देर के लिए हम इसको पकने के लिए रख देंगे ताकि इसका टेस्ट कुछ अच्छा आ जाए, अलग ही टेस्ट इसका आता है फ्रेंड्स। ये मसाला इसमें मिल कर के तैयार हो चुका है। अब हम इसमें जो हमने फ्राई की थी बीन्स बीन्स को डाल देंगे। ये देखिए, बीन्स डाल दी है। अब हम इसको चलाते रहेंगे चलाते रहेंगे। इसको जो भी मसाला इसका बना हुआ है, ये सारा इसमें मिक्स होने के लिए रख देंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी सब्ज़ी बन कर के रेडी हो चुकी है। बहुत ही टेस्टी बनती है, ट्राई।